पिछले 24 घंटे में बहन मायावती जी का कई ट्वीट आ गया है। जी हाँ दोस्तों, मैं आरडी भारती और आप देख रहे हैं बिहारी सुल्तान। Mob Lynching का जो मामला है वह सभी को अब खटकने लग गया है। मैं आपको बता दूं कि बहन मायावती जी ने जो आरोप लगाया है और जो उन्होंने कड़ाई से अपने कार्यकर्ताओं को भी निर्देश दिया है, उसको मैं पूरी व्याख्या कर रहा हूं। पूरे देश में जहां-जहां बीजेपी शासित राज्य है वहां की कानून व्यवस्था बिल्कुल लचर हो गई है। ये जो Mob Lynching की घटनाएं हैं अब केवल सवर्ण समाज या जय श्री राम से जुड़ा हुआ नहीं है, अब हर वर्ग के लोग Mob Lynching कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि दलित समाज और अल्पसंख्यक ही इसके शिकार हो रहे हैं, अब इसके शिकार तो छात्र भी हो रहे हैं, मंदिर पे भी हमले हो रहे हैं और हर जगह ये Mob Lynching की मामला आ रहा है। बहन मायावती जी ने कड़े तौर पर केंद्र सरकार से कहा कि Mob Lynching की घटना इमीडिएट रोका जाए। सबसे बड़ी बात यह है कि देश में तरह तरह के मुद्दे उठ रहे हैं। मैं आपको बता दूं कि बहन मायावती जी ने कड़े निर्देश में कहते हुए अपने कार्यकर्ताओं से आग्रह किया है कि अब हमें सड़क पर उतरना होगा ईवीएम के खिलाफ, क्योंकि संसद में और सुप्रीम कोर्ट में वो बार-बार कानून बता देते हैं, जबकि सबको पता है कि ईवीएम में हेराफेरी हुई है। अब रही बात ये कि सबसे आखिरी अदालत होती है जनता की अदालत। आगामी चुनाव बैलेट पेपर से कराया जाए, ये सुनिश्चित करना होगा। और मैं आप सबसे कह रहा हूं कि बहुजन समाज के जितने भी नेता हैं, चाहे वो उदित राज हो, सावित्रीबाई जी हो, अथवा जो भी लोग हैं, चाहे वो अलग-अलग दल में हैं, बहुजन समाज में एकजुट हो जाए, चाहे वो सर्वदलीय बैठक कर लें, क्योंकि बहुजन समाज का मुद्दा सबके साथ जुड़ा हुआ है। दल आपका अलग हो सकता है, आप समाज से बाहर नहीं हो सकते हैं। अगर बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर के सपनों को पूरा करना है तो सभी बहुजन नेताओं को एक जगह आना पड़ेगा और अपना जो विचार है, जो मतांतर है, आपस में जो मतभेद है, वो भुलाना पड़ेगा। बहन मायावती जी BSP सुप्रीमो हैं, उनका अपना अलग विचार हो सकता है, आपका अपना अलग विचार हो सकता है, लेकिन बाबा साहेब अंबेडकर तो सबके लिए थे। सबसे बड़ी बात यह है कि मान्यवर कांशीराम जी ने और बहन मायावती जी ने बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर को महापुरुष का दर्जा दिया। बाकी पूरे देश के जितने भी भारत के लोग थे, सबने बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर को एक ऑथर, एक लेखक यानी संविधान के लिखने वाले के रूप में देखा, महापुरुष का दर्जा नहीं दिया था। इसलिए हम बार-बार मान्यवर कांशीराम जी या बहन मायावती जी की रिपोर्टिंग करते हैं। इनके आवाज में खनक होती है और ये सच बोलते हैं।
अब समय आ गया है, पूरे बहुजन समाज के जितने भी नेता हैं वो हारे हुए हैं, जीते हुए हैं, कैसे हारे, किस तरह से हारे, कैसे बिखर गए, इसके बारे में ना सोचकर सबको एकजुट हो जाना चाहिए और सामान्य मुद्दों पर बातचीत करनी चाहिए। विचारों का अंतर हो सकता है लेकिन मकसद तो एक ही है। आप बने रहिए बिहारी सुल्तान चैनल के साथ, हम आपके लिए लगातार सच्ची खबरें लेकर आते रहेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय भारत, जय भीम।